तो hey guys, this is Utkarsh and you watching Tech Utkarsh. तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो Arduino Tutorial पार्ट 17 पे होने वाली है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि आप कैसे keypad module को अपने Arduino के साथ कनेक्ट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और मैं इसमें बताने वाला हूँ इसके सारे कनेक्शंस के बारे में, इसमें कैसे कोडिंग्स करते हैं और इसमें कीपैड को कैसे configure करते हैं और भी बहुत कुछ बताने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को दबा दे लेटेस्ट अपडेट्स और नोटिफिकेशन को सबसे पहले पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, चलिए चलते हैं अपने प्रोजेक्ट की तरफ। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं इसमें हमको कौन-कौन से components का यूज करना है। सबसे पहले एक Arduino UNO, some jumper wires, OTG, क्योंकि मैं इसको फ़ोन से अपलोड करने वाला हूँ इसलिए OTG, और एक keypad matrix module और एक डेटा केबल इसको program को अपलोड करने के लिए। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करते ये है कि इस कीपैड मैट्रिक्स को इस Arduino के साथ अटैच कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, उससे पहले इस जंपर वायर को ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद से यहाँ पे आपको 8 पिन्स दिख रहे होंगे, वो आठों पिन को इसके साथ कनेक्ट कर लेते हैं। तो आइए कनेक्ट कर लेते हैं इसे। तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हो मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है। अब जो है इस वायर को इसके साथ कनेक्ट करना होगा Arduino के साथ। तो बताता हूँ मैं कैसे कनेक्ट करते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं, यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे 4 पिन और 4 इधर पिन। तो 4 ब्लैक में है और 4 वाइट में है। तो चार वाल, चार जो ब्लैक वाले हैं वो रो के लिए काम करते हैं और 4 जो वाइट में है वो कॉलम के लिए काम करते हैं। ठीक है, तो program के हिसाब से मैंने क्या किया है कि इस रो के पहले पिन को मैंने 3 नंबर के साथ डिफाइन किया है, तो इसको मैं 3 नंबर के साथ अटैच कर देता हूँ Arduino के। सो, और इसके जो सेकंड नंबर का पिन है वो मैंने इसके 2 नंबर के पिन के साथ कनेक्ट कर दिया है।
और इसका जो थर्ड नंबर पिन है रो का, उसको मैंने एट नंबर के साथ कनेक्ट कर दिया है। तो मैं एट नंबर के साथ इसे अटैच कर देता हूँ। उसके बाद से जो इसका फोर्थ नंबर पिन है उसको मैं जीरो के साथ कनेक्ट किया हूँ, सो जीरो के साथ इसे कनेक्ट कर देता हूँ। और फिर आता है कॉलम की बारी। सो कॉलम के बारे में मैं बताऊँ, सो इसमें भी कॉलम का जो कनेक्शन होगा वो पहला जो कॉलम का पिन है वो ब्लू है। सो ये ब्लू वाली पिन जो है सेवन नंबर के साथ अटैच्ड होगी। और फिर इसके जो सेकंड नंबर पिन होगी वो जो होगी इसके सिक्स नंबर के साथ, और इसके जो थर्ड नंबर पिन होगी वो फाइव नंबर के साथ, और जो लास्ट बची वो फोर नंबर के साथ अटैच हो जाएगी। सो, ये हो गई कनेक्शन। सो फ्रेंड्स, अब चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें कैसे प्रोग्रामिंग की हुई है और कैसे इस कीपैड को configure किया हुआ है। सो कि आपको इन पर configure करना होता है कि कौन सा कीपैड के लिए वैल्यू क्या होगी, सो उसको configure करना होता है, वो मैं दिखाता हूँ। सो चलिए चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पे। सो फ्रेंड्स, program को अपलोड करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है Arduino IDE। सो ये रही वो एप्लीकेशन। तो ये आपको प्ले स्टोर से इजीली अवेलेबल है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके की ये इंटरफेस है। तो फ्रेंड्स, ये जो आप Keypad Matrix Module जब यूज़ करोगे तो इसको आपको यूज़ करने के लिए आपको एक लाइब्रेरी की यूज़ करनी होगी जिसका नाम है keypad dot H library. So friends, अगर आपको पता करना है कि कैसे लाइब्रेरी को ऐड करते हैं, सो मेरी पिछली वीडियो जाके जरूर देखिएगा, मैं आपको आई बटन में डाल दूंगा और आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, सो आप वहां से जाके देख सकते हो और साथ ही साथ एंड स्क्रीन में भी होगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं शुरू करता हूँ। सो सबसे पहले मैं उस स्केच को ओपन कर लेता हूँ। तो ये आपको आराम से उसमें ही मिल जाएगी, कीपैड के लाइब्रेरी में ही। सो जैसे कि आप देख सकते हो, मैं लाइब्रेरी के अंदर जाता हूँ और नीचे आता हूँ इसके, तो नीचे आपको दिख रही होगी, यहाँ पर आपको दिखेगी कीपैड वाली, ये रही कीपैड वाली, ठीक है। और यहाँ पे आपको एग्जांपल्स में जाना है। सो आप देख सकते हो इतनी सारी ये स्केच है। सो मैं मल्टीपल की वाली, मल्टी की वाली ऑप्शन, ये स्केच को ओपन कर लेता हूँ। तो कुछ इस तरीके की ये कोडिंग है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने यहाँ पे लाइब्रेरी इंक्लूड किया है, जैसे कि आप देख सकते हो include include, uh, keypad dot H library, ठीक है। और फिर आप नीचे देख सकते हो, नीचे आपको दिख रही होगी कॉन्स्ट बिट रो। सो ये है रो, और नीचे देख सकते हो कॉन्स्ट बिट column, so C O L S लिखा हुआ है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें चार रो और चार कॉलम्स होते हैं, ठीक है। सो आप चाहो तो इसके कॉलम्स को घटा भी सकते हो, बढ़ा भी सकते हो। सॉरी, बढ़ा नहीं सकते क्योंकि इसमें जितने कॉलम्स होंगे उतने ही तो आप दे, दे सकते हो ना। सो घटा सकते हो कॉलम्स को, ठीक है, अपने हिसाब से, ठीक है। और आप यहाँ पे आप देख सकते हो इसने चार रो को configure किया है और तीन कॉलम को ही किया है, मतलब कि इधर वाले को ये डिफाइन नहीं किया है, ठीक है। अब क्या करना है, आप, आप यहाँ पे देख सकते हो नीचे की तरफ एक, एक मैट्रिक्स बनाई हुई है, जैसे मैं आपको दिखा दूं, ये आपको एक मैट्रिक्स बनाई हुई है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये फोर इंटू थ्री वाली मैट्रिक्स है। सो यहाँ पे आपको दिख रही होगी वन टू थ्री। सो इसका मतलब क्या होता है कि ये रही वन, ये वाली वन टू थ्री, यहाँ पे कुछ नहीं होगी, फिर फोर फाइव सिक्स, फिर सेवन एट नाइन, और फिर यहाँ पे देखिए स्टार जीरो और इसको हैज माना गया है। सो इसको डिफाइन ये नहीं किया है, तो ये हो गई। अब बताता हूँ कैसे इसने पिन को डिफाइन किया है। सो पिन को डिफाइन करने के लिए नीचे देख सकते हो, नीचे ये इसने बिट रो पिन लिखा हुआ है, रो पिन रोज, यहाँ पे आपको मैं दिखा दूं, इंडिकेट कर दूं। सो यहाँ पे आपको दिख रही होगी ये वाली, सो ये लिखा है और यहाँ पे इक्वल्स टू देके करली ब्रैकेट, फिर फाइव, सो पहला पिन फाइव में गया है, फिर फोर, सो रो की पिन है, सो रो की पिन फोर में गई सेकंड वाली, फिर सही थर्ड वाली थर्ड के साथ गई और सेकंड वाली पिन Arduino के सेकंड के साथ गई है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो सी ओ एल पिन कॉलम्स लिखी हुई है। सो ये है कॉलम के लिए। सो मैंने इसमें लिखा हुआ था तीन कॉलम डिफाइन किया हुआ है। सो तीन कॉलम के लिए मैंने, इसने एट सेवन और सिक्स डिफाइन कर दिया है, ठीक है। उसके बाद से आप नीचे देख सकते हो, नीचे में मैंने की, कीपैड के पी डी इक्वल्स टू लिखा हुआ है और यहाँ पे keypad maker Y map keys लिखी हुई है। सो ये मैपिंग करेगी की को। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने सीरियल बिगन लिखा है। सो वाइट सेटअप के अंदर मैंने सीरियल बिगन लिखा नाइन सिक्स डबल जीरो। सो ये सीरियल मॉनिटर पे आप जो भी टाइप करोगे वो डिस्प्ले होगी, ठीक है। और ये nine six double zero baud rate पे ये डिस्प्ले होगी, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो लूप काउंट जीरो है और स्टार्टिंग टाइम मिली सेकेंड्स में हो जाएगी और ये मैसेज इंडिकेट करेगी, ठीक है, लिख के। और यहाँ पे लूप हो गई। सो लूप में देखिए क्या लिखा हुआ, सो लूप में लूप काउंट प्लस प्लस और लिखा हुआ इफ मिल्स स्टार्टिंग टाइम होगी फाइव थाउजेंड का मतलब होता है फाइव सेकेंड्स, ठीक है। फिर सीरियल प्रिंट होगी एवरेज लूप पर सेकेंड, मतलब कि पर सेकेंड में लूप एवरेज होगी। और सीरियल प्रिंट लूप प्रिंट यहाँ पे आप देख सकते हो स्टार्टिंग टाइम मिल्स लिखी हुई है, लूप काउंट लिखी हुई है। और फिर यहाँ पे आगे थोड़े मोड़े कोडिंग्स है। सो फ्रेंड्स ये जो सारे कोडिंग्स है वो आपको आराम से कीपैड डॉट एच लाइब्रेरी के अंदर मिल जाएंगे। और भी बहुत सारे कोडिंग्स है जो कीपैड डॉट एच लाइब्रेरी के अंदर हैं, तो आप वहां से यूज कर सकते हो। लेकिन सारे जो है स्केच है वो फोर क्रॉस थ्री पर डिफाइंड है। तो मेरे फोर इंटू फोर वाली है। सो आप चाहो तो फोर इंटू थ्री भी कर सकते हो इसके लिए, लेकिन मैं फोर इंटू फोर यूज़ करना चाहता हूँ। सो मैंने क्या किया है, इस स्केच को अपडेट कर दिया है। अपडेट में मैंने क्या किया है कि कॉलम्स का जहाँ पे थ्री लिखी हुई थी उसको फोर कर दिया है, और यहाँ पे जो तीन पिन की डिफाइन की हुई थी कॉलम में उसमें एक और ऐड कर दिया है, ठीक है। तो वो अपडेटेड वाले स्केच को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो कुछ ये वाले स्केच है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने, यहाँ पे मैंने दो, यहाँ पे फोर इंटू फोर कर, क्रॉस कर दिया है, और यहाँ पे मैंने देख सकते हो यहाँ पे मैंने फोर इंटू फोर वाली मैट्रिक्स डिफाइन कर दिया है इसके लिए जो configure करते हैं। So one two three four A और फिर four five six seven eight, sorry seven four five six B और seven eight nine C star hash zero hash and D, ठीक है। सो इसको मैंने डिफाइन कर दिया, और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक पिन मैंने और एक्स्ट्रा ऐड कर दिया है यहाँ पे फोर नंबर वाली। तो ये हो गई। तो और सारे स्केच सेम ही है। तो अब इसको कंपाइल कर लेते हैं इस स्केच को। तो कंपाइल पे क्लिक कर लेते हैं। तो ये कंपाइल स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पे कंपाइल फिनिश्ड हो गई। सो program एकदम सही है। तो अब इस program को अपलोड कर लेते हैं। तो मैं ओटीजी को इसके साथ अटैच कर लेता हूँ। अटैच करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आएगा यूएसबी डिवाइस अटैच्ड की। तो अब मैं दिखाता हूँ आपको। तो पहले इसको अपलोड कर लेते हैं। एक मैसेज आती है, इसे ओके कर लेते हैं। सो ये स्केच फिनिश्ड हो चुका है अपलोडिंग। तो अब चलते हैं सीरियल मॉनिटर पे। सो कि सीरियल मॉनिटर पे ये डिस्प्ले होने वाली है। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैं वन टाइप करता हूँ, वन। तो देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे वन डिस्प्ले हो रही है। अब मैं यहाँ पे जब टू डिस्प्ले कराता हूँ तो टू डिस्प्ले हो रही है, three four A four five six B seven eight nine C और स्टार हैच और डी, ठीक है। तो सारे की वर्क कर रहे हैं। सो ये जो होता है एक स्विचिंग की तरह काम करता है। सो आपने अगर नहीं देखा इसके बारे में फुल फीचर्स और इसके अनबॉक्सिंग के बारे में, सो उस, उस वीडियो में इसके सारे अनबॉक्सिंग और इसके सारे फीचर्स बताए हुए हैं। सो वो भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और आई बटन में मिल जाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो जब मैं यहाँ पे जब बटन को क्लिक करता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे डी क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ब्लिंकिंग होती है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, एट क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ब्लिंकिंग हो रही है। सो ये जो होता है डेटा को ट्रांसफर कर रहा है, इससे पता चलता है, ठीक है। तो ये देखो जब मैं ज़्यादा देर तक प्रेस कर दूंगा तो कुछ और बन जाती है।
ये वन और सेवन आप डालोगे एक साथ तो सेवनटीन बनती है, वो अगले वाले कोडिंग में है। सो मतलब उसमें जो सारे स्केच हैं उसको आप यूज करके ऐसे कुछ configure कर सकते हो। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। सो अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकॉन को दबा दे लेटेस्ट अपडेट्स और वीडियोस को सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड बी सेफ।